नमस्कार दोस्तों मैं विकास मलोत्रा स्वागत करता हूँ आपका लाल किताब एस्ट्रो सेंटर चैनल पर दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं दिपावली का पर्व आने वाला है इस वीडियो में आप से बात करूँगा दिपावली का पर्व पे कौन सा महुरत सबसे अच्छा रहेगा जिसमें आप मालक्ष्मी की बूजा करें और कुछ उपाए जो दिवाली पर किये जाते हैं उनका बहुत जल्दी फली भूत होते हैं ये जो पाँच दिनों का पर्व होता है इन में जो भी आप उपाए करेंगे वो फली भूत बहुत जल्दी होते हैं तो इसमें सबसे अच्छा रहता है कि कुछ उपाई अगर आपके बनते हैं तो आप वो उपाई जरूर कर ले सबसे पहले बात करूँगा दिपावली की तिथी की आप सभी लोग जानते हैं इस बार दिपावली का पर्व 24 अक्टूबर को मनाया जाएगा अब लक्ष्मी पूजा का मुहरत जो है सबसे बेस्ट मुहरत जो है वो है शाम को 6 बच कर 53 मिनट से लेकर 6.53 पीम से लेकर 8 बच कर 16 मिनट रात तक ये approximately एक घंटा 23 मिनट का मूरत रहेगा ये सबसे अच्छा मूरत रहेगा लक्ष्मी पूजा मूरत है भी कहते हैं इसको इस समय पर अगर आप पूजा करते हैं और इसमें व्रिशब काल भी आपको मिल जाएगा तो सबसे बेस्ट तरीका है रहेगा कि शाम को अक्टूबर 24 को आप जो पूजा करें वो शाम 6 बच कर 53 मिनट से लेकर 8 बच कर 16 मिनट तक कर ले अब दिपावली पे कुछ उपाये आप खास कर सकते हैं उन उपायों पर बात कर रहो सबसे पहले तो आम के पत्ते या अशोक के पत्तों से बहुत शुब मानी जाती है तो मुख्य द्वार पर चावल और सिंदूर के मिश्रन से आप ये भी कर सकते हैं मालक्ष्मी के पैरों के निशान बना ले साथ में आम के पत्तों या अशोक के पत्तों से बनी वी तोरन अपने मुख्य द्वार पर बांदे ये जो मालक्ष्मी के पैरों के निशान होते हैं मार्किट से बने बनाए भी मिल जाते हैं वो लगा सकते हैं बस ये ध्यान रखिएगा इनकी दिशा घर के अंदर की ओर होना जरूरी है एक और चीज जो आप करेंगे घर के मुख्य द्वार पर हल्दी से ओम या स्वास्तिक का निशान जरूर बनाए मालक्ष्मी के लिए धन आगमन के लिए भी बनेगा शुब भी होगा और सबसे बड़ी बात ये है कि हल्दी से बनाएंगे ब्रस्पती का कहीं न कहीं आपका सैयोग रहेगा तो आपको इसका बहुत लाब रहेगा अब अगर धन संबंदी बहुत परिशानियां आ रही है तो दिवाली वाले दिन हनुमान जी का ये उपाए करेंगे तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखा गया है किसी भी पीपल के वरिक्ष का एक पत्ता तोड़के ले दिवाली वाले दिन ही लाएंगे सोमवार का दिन है बहुत आसानी से आप पीपल के वरिक्ष का पत्ता तोड़के ला सकते हैं उस पत्ते पर कुमकुम या चंदन से श्री राम लिखें और इसके बाद इस पत्ते पर मिठाई रखें और हनुमान जी को अर्पित करें ये आप घर पर भी कर सकते हैं और अगर मंदिर में करते हैं तो जादा अच्छा रहता है दिपावली का दिन बहुत खास माना जाता है अगर आपको किसी तरह की नजर लगती है नजर दोश है या आपके परिवारवालों के उपर कही स्वास्थ ठीक नहीं रहता तो आप दिपावली पूजन कर लीजे जैसा कि मैंने मुरत में बताया है दिपावली पूजन करने के बाद कोई भी एक व्यक्ति आपके घर का चाएंबो मुखे जो मेंबर है वो भी कर सकता है काले तिल अपने हाथ में ले ले और घर के सभी सदस्यों के सिड़ से 7 बार एंटी क्लॉकवाईस घुमा कर घर से बाहर फैंक दे उसके बाद घर का कोई और दूसरा सदस्य उस मुखिया के लिए ये क्रिया कर सकता है इससे अगर आपके धन की हानी होती है किसी की नजर लगने की वज़ा से या नजर दोश है तो स्वास्त की प्रॉबलम रहती है तो वो प्रॉबलम भी खतम हो जाती है अब बहुत से व्यक्ति ऐसे होते हैं कि वो कहते हैं कि हमने लाग प्रयास कर लिये लेकिन हमें काम में सफलता नहीं मिलती किस्मत कही ना कही साथ नहीं देती पैसों की भी बहुत परिशानी है काम बन नहीं पारा तो दिपावली पे जब आप मा लक्ष्मी का पूजन करें तो मा लक्ष्मी को चने की कच्ची दाल अरपित करें और उसके बाद वो उठाकर कलेट करके उसको पीपल के व्रिख्ष पर अरपित कर दें इस से भी भाग्य का साथ आपको मिलेगा और दिपावली के दिन आप एक उपाय और कर सकते हैं पांच पीपल के पत्तों को तोड़ कर ले आईए अच्छे से उन्हें साफ कर लीजे मा लक्ष्मी का पूजन कर लीजे और उन पत्तों पर पनीर या दूज से मना हुआ कोई मिश्ठान रखकर उसे पीपल के व्रिक्ष पर अर्पित कर दे और अपनी इच्छा जो भी आप मनो काम नाम के मन में हैं वो भी आप कहें तो वो कारे भी जल्दी पूरा होता है इसके अलाबा एक चीज आपको और करनी होगी दिपावली के दिन आप एक जाडू जरूर खरीद के लाएं और चाहें तो आप ये भी कर सकते हैं फूल जाडू और तीलों वाला जाडू दोनों ले आईए और दिपावली की सफाई जो करेंगे वो उस जाडू से कर सकते हैं इसमें मैंने धन तेरस पे आपको पहले भी बताया था कि आप सेंधा नमक का पैकेट लाग सकते हैं अगर तो आपने धन तेरस पे वो उपाय कर लिया था तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो सेंधा नमक का पैकेट दिपावली वाले दिन भी अगर आप करते हैं तो उससे बनाया जाता है कि भगवान राम अयोध्या में वापस आये थे तो एक घी का दिया भगवान राम के नाम का जरूर जलाएं एक का सौ जलाना चाहें आप जला सकते लेकिन एक तो जलाईए भगवान राम का नाम लीजे जैश्री राम बोलिए क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम मालक्षमी के पूजन में इतना व्यस्ट हो जाते हैं कि भगवान राम को भूल जाते हैं तो जरूर जैशरी राम कहके एक दीपक जरूर जलाएं और ये दीपक आप घर के मुख्य दवार पर भी रख सकते हैं या कही और अगर आप रखना चाहें, वहाँ भी रख सकते, लेकिन ये एक दीपक जरूर जलाएगा, गाएं के घी का दीपक होना चाहिए, दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, बाकि लोगों के साथ भी और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि अभी आने वाले समय में और वीडियो भी अपलोड होंगे, और नोटिफिकेशन बेल आन रखिएगा, कई लोग क्या होता है, सब्सक्राइब कर देते हैं, नोटिफिकेशन बेल आन नही तो आपको पता कैसे चलेगा नया वीडियो अपलोड हुआ है तो समय पर आपके बास नोटिफिकेशन आजाएगी क्योंकि सूरे ग्रहन भी है तो सूरे ग्रहन के कुछ उपाए जो की बनते हैं इस बार का सूरे ग्रहन बहुत इंपोर्टेंट है मैं बात करूँगा उस सूरे ग्रहन के क्या उपाए किये जा सकते हैं और आगे आने वाले कुछ फेस्टिवल्स हैं उन पर भी जो उपाए बनते हैं मैं आपके साथ कोशिश करूँगा टाइमली शेयर कर लूँ धन्यवाद दोस्तों आपको दिवाली की बहुत बहुत मुबारक